हेलो दोस्तों, बिहार के सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए यह जरूरी वीडियो है। आज सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से बहुत ही महत्वपूर्ण नोटिस जारी किया गया है। तो चलिए देख लीजिए इस नोटिस में क्या कुछ दिया हुआ है और इसको अच्छे तरीके से समझ लीजिए। यहाँ पर आप देखिएगा तो बिहार सरकार सामान्य प्रशासन विभाग प्रेषक में है चंचल कुमार सरकार के प्रधान सचिव, सेवा में सभी विभाग, सभी विभागाध्यक्ष, पुलिस महानिदेशक यानी डीजीपी और सभी प्रमंडलीय आयुक्त, सभी जिला पदाधिकारी। इसके बाद है सचिव बिहार लोक सेवा आयोग, सचिव तकनीकी सेवा आयोग, बिहार लोक सेवा आयोग यानी बीपीएससी, तकनीकी सेवा आयोग बीटीएससी और बिहार कर्मचारी चयन आयोग। और यहाँ पर आप डेट देख सकते हैं तेरह जनवरी 2022। तो बिहार में प्रतियोगिता परीक्षाओं से संबंधित जो आयोग है बीपीएसएससी आयोग हो गया, दरोगा परीक्षा ली जाती है बीपीएसएससी आयोग के माध्यम से। इसके अलावा हो गया बिहार एसएससी, बीएसएससी, तो इसके माध्यम से इंटर स्तरीय और स्नातक स्तरीय भर्ती होती है, सचिवालय सहायक और अन्य राज्य सरकार के ऑफिस के लिए कर्मचारी की भर्ती की जाती है। इसके बाद है सीएसबीसी, तो सीएसबीसी के माध्यम से कांस्टेबल सिपाही लेवल की भर्ती की जाती है। और इसके अलावा एक नया आयोग बना है बीटीएससी, तो बिहार टेक्निकल सर्विस कमीशन के माध्यम से टेक्निकल से संबंधित जो भी पोस्ट है, जैसे जूनियर इंजीनियर हो गया, तो ये सब भर्ती की जाती है। और बीपीएससी भी है, बिहार लोक सेवा आयोग, तो बीपीएससी तो बहुत पहले से है। बीपीएससी के माध्यम से संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा यानी एसडीएम, डीएसपी ये सब भर्ती की जाती है। तो इसी आयोग से संबंधित यानी प्रतियोगिता परीक्षाओं से संबंधित यह नोटिस है। और यहाँ पर देखिएगा तो प्रतियोगिता परीक्षा में बैठने के अवसरों की सीमा के संबंध में। इसके बाद है महाशय उपर्युक्त विषय के संदर्भ में कहना है कि सामान्य प्रशासन विभाग के संकल्प, और यहाँ पर है ज्ञापक नंबर है तेईस सौ चौहत्तर, दिनांक है सोलह जुलाई 2007 द्वारा बिहार लोक सेवा आयोग एवं बिहार कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली प्रतियोगिता परीक्षाओं के संचालन और अनुशंसा करने के प्रयोजनार्थ कतिपय बिंदुओं पर मार्गदर्शन परिचारित किया गया है। और उक्त संकल्प की कंडिका तीसरे नंबर के आठवें नंबर पॉइंट में निम्न हुआ था। यहाँ पर आप देखिएगा तो सिर्फ दो आयोग का नाम है, एक है बिहार लोक सेवा आयोग और दूसरा है बिहार एसएससी। तो 2007 में जो है दो ही आयोग था बिहार में, एक बीपीएससी था और इधर बिहार एसएससी हो गया। बीपीएसएससी दरोगा आयोग जो बना है 2017 में, सीएसबीसी भी 2010 में, ये सब गठन किया गया। तो उस समय दो ही आयोग था, इसलिए यहाँ पर दो ही आयोग का जिक्र किया गया है। तो ये जो नियम है सभी आयोग पर लागू होगा, जो भी बिहार में प्रतियोगिता परीक्षाओं से संबंधित है सभी के लिए है। इसके बाद यहाँ पर कंडिका के तीसरे नंबर पॉइंट में आठवें नंबर यहाँ पर दिया हुआ पॉइंट में प्रतियोगिता परीक्षाओं में बैठने के लिए अवसरों की सीमा संकल्प संख्या यहाँ पर है पैंसठ उन्नीस दिनांक दस सितंबर 2003 के तहत समाप्त की जा चुकी है। अतः किसी भी प्रतियोगिता परीक्षा में बैठने के लिए अब अवसरों की सीमा नहीं रहेगी, परंतु सरकारी सेवकों के लिए निर्धारित अधिकतम तीन अवसरों की सीमा लागू रहेगी। अब इसी पॉइंट को लेकर सबसे बड़ा आप लोगों का डाउट होगा कि यहाँ पर अधिकतम तीन अवसरों की सीमा लागू रहेगी, तो अगर आप जॉब में यानी कांस्टेबल बिहार पुलिस में है तो क्या आप दरोगा का फॉर्म तीन बार ही फिलअप कर सकते हैं या इससे अधिक, इसके बारे में आप लोगों को पूरे डिटेल्स में बताएंगे, फिर आपका जो भी डाउट है यहाँ से क्लियर हो जाएगा।
इसके बाद यहाँ पर आप नीचे में देखिएगा तो उपर्युक्त प्रावधान से स्पष्ट है कि आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली प्रतियोगिता परीक्षाओं में बैठने के लिए बिहार राज्य के सरकारी सेवकों के लिए राज्य सरकार की सेवा में आने के उपरांत अधिकतम तीन अवसरों की सीमा होगी, किंतु राज्य के सरकारी सेवकों से भिन्न अभ्यर्थियों के अवसरों की कोई सीमा नहीं होगी। और यहाँ पर चंचल जी का सिग्नेचर आप देख सकते हैं, डेट भी दिया हुआ है। दोस्तों यहाँ पर बात करें इस रूल की तो 2003 का जो रूल है यह जो लागू होता है अगर आप अधिकतम उम्र की सीमा में छूट लेते हैं तो बिहार में जो अधिकतम उम्र की बात करें तो सभी आयोग में अलग अलग है। बिहार पुलिस में 25 साल है जनरल कैटेगरी के लिए, दरोगा में सैंतीस साल रखा गया, बीपीएससी में सैंतीस साल है। तो अगर आपका जनरल कैटेगरी से आते हैं सैंतीस साल एज कंप्लीट हो गया और बिहार सरकार के अंतर्गत सरकारी सेवक सरकारी सेवक में टीचर को काउंट नहीं किया जाता है। अगर आप कांस्टेबल, सिपाही, दरोगा ये सब पोस्ट पे है तो बिल्कुल आप राज्य सरकार के कर्मचारी, यानी जिसमें परमानेंट रूप से सैलरी हर महीने दी जाती है, सिंपल सा आप समझ लीजिए। अगर आप किसी भी विभाग में हैं और अगर आपको हर महीने सैलरी मिल रहा है तो आप राज्य सरकार के कर्मचारी है। टीचर को राज्य सरकार के कर्मचारी में काउंट नहीं किया जाता है। अगर आपका अधिकतम उम्र सैंतीस साल कंप्लीट हो गया है फिर भी आप कुछ परीक्षा जैसे बीपीएससी हो गया, दरोगा हो गया, ये सब में आप उम्र में छूट ले सकते हैं। उम्र में छूट का जो कंडीशन है, सरकारी सेवक को पाँच साल का उम्र में छूट दिया गया है, यानी सैंतीस प्लस पाँच आप बयालीस साल तक फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। साथ में एक और कंडीशन जोड़ दिया गया है कि आप इस पाँच साल में सिर्फ तीन बार ही परीक्षा दे सकते हैं। ये नियम अब से नहीं है, 2003 से ही है, पहले से ही ये नियम लागू है। और 2003 में फिर अवसर की सीमा समाप्त कर दिया गया था। 2003 से पहले क्या होता था, अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो बीपीएससी के एग्जाम सिर्फ चार बार ही दे सकते हैं। जिस तरह से यूपीएससी में कंडीशन है सेम उसी अकॉर्डिंग बिहार में भी कंडीशन था। 2003 के बाद इसे खत्म कर दिया गया। जब तक आपका एज बचा रहेगा तब तक आप जितनी बार भी चाहे एग्जाम दे सकते हैं, बीपीएससी दरोगा जो भी परीक्षा दे सकते हैं। और यहाँ पर उम्र में जो छूट का लाभ मिलता है, जो सरकारी सेवक है पाँच साल का छूट लाभ मिलेगा, यानी बयालीस साल तक आप फॉर्म भर सकते हैं और इस पाँच साल के दौरान आप तीन बार ही फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो ये यहाँ से क्लियर हो गया, ये कोई नया नियम नहीं है। लेकिन यहाँ पर सबसे दिक्कत यह है कि सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से इस नोटिस में स्पष्ट लिख देना चाहिए यह जो नियम लागू होगा, परंतु सरकारी सेवकों के लिए यहाँ पर एक लाइन और यहाँ पर जोड़ देना चाहिए था, अधिकतम उम्र सीमा में लाभ लेने वाले को यहाँ पर तीन अवसरों की सीमा लागू रहेगी। तो आप देखिएगा बिहार में जो भी भर्ती प्रक्रिया और कोर्ट केस होता है इन्हीं सब नोटिस के कारण से, नोटिस में कुछ भी क्लियर नहीं दिया हुआ रहता है और इस कारण से कोर्ट केस होता है, फिर भर्ती प्रक्रिया लटक जाता है, चार पाँच साल दस साल तक कंप्लीट होता है। अभी बिहार एसएससी का आप देखिएगा इंटर लेवल 2014, उसमें कोर्ट केस जो हुआ इसी सब नोटिस के कारण से ही, नोटिस में कुछ विज्ञापन में क्लियर दिया ही नहीं जाता और इसी कारण से अभ्यर्थी कोर्ट केस करते हैं। इस नोटिस को लेकर आपका जो भी डाउट है यहाँ से क्लियर हो गया होगा। अगर आप अधिकतम उम्र सीमा में छूट का लाभ लेते हैं, पाँच साल छूट का लाभ लेते हैं, तो उस कंडीशन में आप सिर्फ तीन बार ही फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। जो पहले से नियम चला रहा है 2003 से उसी अकॉर्डिंग होगा, यहाँ पर कुछ नया नहीं होने वाला है। लेकिन विभाग की यहाँ पर आप कह सकते हैं कि सबसे बड़ी गलती है, ऑफिशियल वेबसाइट पर कोई भी सूचना दी जाती है तो आम लोगों को जानकारी के लिए, लेकिन इस नोटिस को पढ़ने से किसी को कुछ क्लियर समझ में नहीं आएगा और जो पहले से जानकारी है फिर से यहाँ पर कन्फ्यूजन ही होगा कि तीन बार दे सकते हैं या इससे अधिक दे सकते हैं। तो यहाँ से आप लोगों को क्लियर हो गया, जो पहले से नियम चला आ रहा है उसी अकॉर्डिंग होगा। नियम में कुछ भी यहाँ पर संशोधन नहीं है, बस जो पहले का यहाँ पर नियम है उसी को यहाँ पर फिर से बताया गया है। और विभाग को यहाँ पर चाहिए था कि यहाँ पर एक लाइन और जोड़ दिया जाता है कि अधिकतम उम्र सीमा में छूट का लाभ लेने वाले ही सिर्फ तीन बार यहाँ पर अवसर दिया जाएगा, बाकी अन्य के लिए यहाँ पर कोई भी नियम नहीं है। तो यहाँ से क्लियर हो गया। बिहार में आप देखिएगा भर्ती प्रक्रिया में कोर्ट केस का सबसे बड़ा जिम्मेदार इसी तरह का नोटिस होता है। नोटिस में कुछ क्लियर तरीके से दिया ही नहीं रहता और इसी कारण से कोर्ट केस होता है, फिर स्टूडेंट के मन में भी कन्फ्यूजन रहता है, यहाँ से कुछ समझ में नहीं आता है। यह सड़सठवीं BPSC भर्ती 2021 का ऑफिशियल विज्ञापन है। यहाँ से आपको और क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर आप चौथे नंबर पॉइंट में देखिएगा तो उम्र सीमा के बारे में है और यहाँ पर पहले नंबर पॉइंट में है। अभी आप लोग सामान्य प्रशासन विभाग का जो नोटिस देखे हैं उसी से रिलेटेड यहाँ पर दिया हुआ है। यहाँ से आपको और क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर है कार्मिक एवं प्रशासनिक विभाग के संकल्प संख्या पैंसठ उन्नीस दिनांक 10 सितंबर 2003 के आलोक में इस परीक्षा में बैठने के अवसरों की सीमा समाप्त कर दी गई है, परंतु सरकारी सेवकों के निर्धारित अधिकतम तीन अवसरों की सीमा लागू रहेगी। इसके बाद दूसरे नंबर पॉइंट में कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग के संकल्प संख्या तेईस सौ चौहत्तर। इसके बाद ऐसे सरकारी सेवक बिहार सरकार के नियमित रूप से नियुक्त सरकारी सेवक जो तीन वर्षों के निरंतर सेवा पूर्ण कर चुके हो, कुचतर वेतनमान की सेवा संवर्ग में जाने के लिए अधिकतम आयु सीमा में पाँच वर्षों की छूट अनुमान्य। बिहार में जो जनरल कैटेगरी का अधिकतम उम्र का कंडीशन है सैंतीस साल। और अगर आप BPSC में फॉर्म फिलअप करते हैं, अगर आप किसी भी विभाग में जॉब में, अगर बिहार पुलिस दरोगा किसी भी पोस्ट में अगर आप सिलेक्टेड है तो अधिकतम उम्र में आपको पाँच साल का छूट यानी बयालीस साल तक आप फॉर्म भर सकते हैं। तो ये जो अधिकतम उम्र का जो यहाँ पर तीन सीमा जो दिया गया है, तीन अवसर, ये सिर्फ अधिकतम उम्र वालों के लिए है कि आप पाँच साल जो यहाँ पर अधिकतम उम्र में छूट दिया गया है, इस बीच में आप तीन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो यहाँ पर सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से जो आज नोटिस जारी किया गया, उस नोटिस में क्लियर लिख देना चाहिए एक लाइन और जोड़ करके कि जो अधिकतम उम्र सीमा में छूट लेंगे उसी के लिए अवसर लागू है। तो फिर यहाँ पर स्टूडेंट के बीच में जो कन्फ्यूजन है रहता ही नहीं, और जो भी नोटिस जारी किया जाता है ऑफिशियल वेबसाइट पर बिल्कुल सही तरीके से सही भाषा में लिखना चाहिए, जिससे सभी को समझ में आ जाए, कोई कन्फ्यूजन ना रहे, डाउट ना रहे। तो यहाँ से आप लोगों को सब कुछ क्लियर समझ में आ गया। अगर आप सभी चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। हम आप लोगों को इसी तरह बिल्कुल सही जानकारी प्रोवाइड करवाते हैं।